नमस्कार, मेरा नाम विकास छाजेड़ है। Pulse Education के चैनल में आपका स्वागत है। सभी स्टूडेंट्स ने नीट का एग्ज़ाम दे दिया है। अभी पेरेंट्स और स्टूडेंट्स सभी नीट के रिज़ल्ट का वेट कर रहे हैं और कई स्टूडेंट्स हैं जो अभी सोच रहे हैं कि हम MBBS कहाँ से करें, India से करें, Abroad से करें। तो मैं आपको बता दूं कि जिन स्टूडेंट्स के 580 से स्कोर, एक्सपेक्टेड स्कोर 580 से ऊपर है या 570 से ऊपर है, उन्हें काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करना चाहिए। और जिनका 570 से बिलो है जनरल कैटेगरी में, उनको एक डिसीज़न लेना चाहिए कि उन्हें MBBS कहाँ से करनी है, क्योंकि प्राइवेट कॉलेजेस की जो फ़ीस है वो हम सभी को पता है India में कितनी है। स्पेशली राजस्थान के मेडिकल कॉलेजेस की, प्राइवेट कॉलेजेस की फ़ीस पर ईयर 16 लाख 17 लाख से ऊपर है। तो ओवरऑल MBBS का बजट 80 टू 90 लाख के अराउंड जाता है। तो एक अच्छा और क्विक डिसीज़न हमें लेने की ज़रूरत है। उन सभी बच्चों को, पेरेंट्स को मैं बताना चाहता हूँ कि किन पैरामीटर्स पे आप Abroad की कोई कंट्री या कॉलेज सेलेक्ट कर सकते हैं। तो मैं कोई क्योंकि अभी बहुत से पेरेंट्स बच्चे कन्फ्यूज़न में हैं, जैसे कजाकिस्तान में इंटर्नशिप को लेकर कन्फ्यूज़न है, फिलीपींस के ड्यूरेशन को लेकर कन्फ्यूज़न है, इसी तरह से किर्गिस्तान के प्राइवेट मेडिकल कॉलेज हैं जिनका हॉस्पिटल्स वगैरह नहीं है, उसको लेकर कन्फ्यूज़न है। तो अर्मेनिया में जैसे कई सारे इश्यूज़ हैं, तो इसी तरह से हर कंट्री में कहीं ना कहीं कोई ना कोई कन्फ्यूज़न है। तो आप कुछ ऐसे पॉइंट्स आप सेलेक्ट करें, जैसे एजुकेशन क्वालिटी उस कॉलेज की या उस कंट्री की कैसी है, सेफ्टी के पॉइंट ऑफ व्यू से वो कंट्री कैसा है, India से उसके रिलेशंस कैसे हैं, एजुकेशन क्वालिटी में प्रैक्टिकल ट्रेनिंग कैसी है, उस जिस कंट्री के बारे में आप सोच रहे हैं क्या वहाँ पर मिलने वाला कॉलेज आपको गवर्नमेंट कॉलेज मिल रहा है या प्राइवेट कॉलेज मिल रहा है। गवर्नमेंट कॉलेज है या प्राइवेट कॉलेज है तो उस कॉलेज के ऑन हॉस्पिटल उसके कितने हैं या कितने हॉस्पिटल्स में प्रैक्टिकल ट्रेनिंग्स होती हैं, उसका इंफ्रास्ट्रक्चर कैसा है, उस कंट्री से India से रिलेशन कैसे हैं और क्या आपको वहाँ पे कैसा एक्सपोजर मिलने वाला है। अल्टीमेटली आपको ये सब चीज़ें, पॉइंट्स आपको ध्यान में रखना है। इसके साथ ही ध्यान में रखना है कि क्या वो कंट्री या कॉलेज एनएमसी के गैजेट को फुलफ़िल कर रहा है क्या, जो 18 नवंबर 2021 को गैजेट आया है उसकी टर्म्स और कंडीशंस को वो फुलफ़िल करता है क्या। जानने के लिए हमारे वीडियोस देखते रहिए। कौन सी कंट्री बेस्ट है, कौन सा कॉलेज बेस्ट है, वो भी हम आपको बताएंगे नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको कोई भी कंफ्यूजन है, आपकी कोई भी क्वेरी है, तो मेरा नंबर इस डिस्क्रिप्शन के लिंक में दिया हुआ है, उस पर आप मुझे टेक्स्ट कर सकते हैं या कॉल कर सकते हैं। Thank you so much.